हेलो गाइस तो कैसे हैं आप लोग तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अधार OTP से कैसे अपने UPI PIN सेट कर सकते हैं यानि कि गाइस अब आप अधार कार्ड के मदद से अपने UPI PIN सेट कर सकते हैं और अपना ऑनलाइन पेमेंट कर सकते ह जानना चाहते है कि अधार काड़ के मदद से पने उप्याइपिन कैसे बना जाता है कैसे उंलाइन पेइमेंट कुए जाता है तो आप इस वीडियो काइन तक देख सकते हैं तो चले गाइस फिर ना करते वीडियो बाइब करते हैं और अगर आपको फ्राइब करने के लिए आ करना होगा सबसे पहले आपको एक application डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है भी यह एक payment gateway application है तो आपको download करने के लिए simply क्या करना होगा अपने phone में play store पर जाना है play store पर जाने के बद आपको यहां पर search करना है भी ठीक है जैसे यहां पर आप देख सकते हैं play store हमारे सामने है मैं आपको live proof के साथ दिखा जाता हूँ यहां पर आप देख सकते हैं हमारे सामने कुछ इस तरीके का interface आ जाता है उसको यहां पर सबसे उपर आपको search बार दिखेगा आपको search बार में जाना है और यहां पर आपको टाइप करना है भीम भी एच आई एम आपको यहां पर search कर लेना है जैसे आप यहां पर search करेंगे भीम अप्लिकेशन तो आपके सामने कुछ इस तरीके का interface आ जागा यहां पर आप देख सकते हैं तो आपको सिंपल लिका करना इस application को अपने phone में इंस्टॉल कर लेना है जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने already इसको install कर रहा है इसलिए यहां पर open option आ रहा ठीक है मैं आपको यहां पर दिखाएता हूं यहां पर आप देख सकते हैं कि एक beam application भी एक payment gateway application यहां सभी आप online payment कर सकते हैं और recharge कर सकते हैं सब कुछ कर सकते हैं जो phone पे Google पे Paytm पे होता है वही beam application में भी होता है लेकिन यह feature जो अभी इसी में आया है कि आप अधार कार्ट के बदद से अपने API पिन कैसे set कर सकते हैं तो guys यहां पर आप देख सकते हैं आपको simply क्या करना होगा option का home screen को चीस तरीके का आपके phone में दिखाई देगा तो यहां पर आपको simply क्या करना होता है सबसे पहले अगर आपने कभी bank add नहीं किया होगा तो आपको simply क्या करना होगा यहां पर अपने application में bank add कर लेना जैसे कि यहां पर की साइड में आप देखने हैं कि मेरा और लेड़ी एक bank account add है ठीक है यहां पर की साइड में तो यहां पर मुझे directly feature मिल जाते हैं अगर आपको नहीं मिलता है तो आपको profile वाल आइकन पर क्लिक करना होगा सबसे नीचे middle वाला जो option है वह आ करना होगा आपको सबसे पहले यह देखना होगा कि आपके bank में अधार कार्ट के मदद से यूपी आई पिन सेट करने को option आया है कि नहीं आया है अगर आ गया है तो आपको simply plus वाल आइकन पर क्लिक करना है और यहां पर आपको bank account option पर क्लिक कर देना है यानि कि आप दूसरा bank account add करेंगे ठीक है जैसे कि यहां पर मेरा already bank add है और यहां पर मेरा दूसरा bank add करके आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको पूरा process समझ में आ जाया तो bank account पर क्लिक करते ही यहां पर आपका जो processing लेगा processing लेते ही यहां पर आप से पुछेगा कि आपका bank कौन सा है तो आपक को simply क्या करना होगा अपने bank choose कर लेना है अगर इस में से option दिख रहा है तो choose कर लें और न है आपर टाइप करका अपने bank को неп letters कर लें यहां पर आपको बता देंगा कि आपका bank के हैं स acquainted और यहाँ पर यहां पर यहां प Whose ि करना में आपका डूंक्स पे यहां पर यहां पर यहां पर इस पर क्लिक हो जाएगा है कि किजिए आप इसे डीफल्ट अकेंट जाथे हैं यां से इस अधर आपको जाते हैं तो आपको क्लीख कटर देना बॉक्स पे और यही Pascal पर क्लिक कर देना है जैसे आपके सामने कुछ इस तरीका का इंटरफेस आपको दो बैंक दिखाई देंगे जैसे कि निचे मैंने सेंटल बैंक आपको सबसे पहले यह चेक करना है कि आपके बैंक में अधार कार्ट के मदद से यू प्याइपिन बनाने का ओप्सन आया है कि न आपको दिखाई दे रहा होगा आप को एडिक करना होगा जैसे कि ऑपर में दीख रहा है ठीक है तो हापने कभी यू प्याइप नहीं बनाया अप्सन दिखेगा तो आप उस पर क्लिक करेंगे क्लिक करती है आपके सामने कुछ इस तरीके के इंटरफेस हैं जैसे कि यहाँ पर फॉर्गट लिखा है मैंने उस पर क्लिक किया है आप देख सकते हैं कि पेटियम पेमेंट्स बनाने को अप्शन आ रहा है कि नहीं आ रहा है यहाँ देख सकते हैं डेविट कार्ट और अधार कार्ट का अप्शन आ रहा है दोनों यानि कि हम इसमें भी अधार कार्ट के मिद्स सेट कर सकते हैं अब गैस सबसे पहले आपको यह चेक करना कि आपके बैंक में यह फीचर है है तो अगर उसमें से आपका बैंक है तो आपको पता भी चल जाएगा आपको क्या करना होगा सिंपली अधार कार्ट से यूपी आई पिन बनाने के लिए सिंपली अधार वाले ऑप्सन पर क्लिक करके आपको प्रोसीड वाले अप्सन पर क्लिक करना है क्लिक करते ही आपके सा क्या होगा या आटमेटिक वेरिफाई होगा और आपके बेंक के तरफ से और एक अधारकाट के तरफ से दो ओटिपी आएंगे दोनों ओटिपी आपको फिल कर देना है फिल करते ही आपका जो है नए आप्सन देखने को आपसेट यूपी आई है तो आपको इस जलूब कर देना और अगर आ आप यह चैनल पर नहींए तो प्रेस करेंडना और आने वाले तो चले आपकर मेंस्ट वीडियो नहीं स्सेंड Absolute जल तब तक के लिए जेहिंद